Om Namaha Siddhisthya Vyada Om Namaha Siddhisthya Vyada Om Namaha Siddhisthya Vyada प्रणादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादा महराज की मंत्र बच्चा पढ़ता है एक नमोकार मंत्र जवान पढ़ता है वही नमोकार मंत्र बूढ़ा भी पढ़ता है वही नमोकार मंत्र अजयन भी कोई कोई पढ़ लेते हैं वही नमोकार मंत्र छुल्लक जी भी पढ़ते हैं वही नमोकार मंत्र आरीगा माता जी भी पढ़ती हैं वही नमोकार मंत्र साधू भी पढ़ते हैं वो पाध्यायी भी पड़ते हैं और आचारी भी पड़ते हैं नमोकार मंत्र वही है लेकिन सबके पढ़ने में अंतर है की नहीं है किसका अंतर है ग्यान का अंतर है बच्चा है अज्ञानी है उतना ग्यान नहीं है उसके पास में कि वो भाव से ध्यान पूर्वक पढ़ सके तो तली भाजा में नमो लियंतालम नमो थिद्दालम नमो आयली आलम ऐसे पढ़ेगा वो उसे नहीं पता अरिहंत भगवान कौन है उसे नहीं पता सिद्ध भगवान कौन है, आपने याद करा दिया, उसने बोल दिया। थोड़ा सा बड़ा हुआ, आपने बताया, ये भगवान है, ये अरिहंत भगवान है, बच्ची हैं, पाट साला में गई, पाट साला में जाकर कि वहां सिखाया, पंच परमेष्ठी होते हैं, अरिहन्त सिद्धा, अचारू, पाध्या, साधू, तो पता चला यह अरिहन्त भगवान है, अच्छा नमोरिहन्त आरम इनको कहते हैं क्या, थोड़ा सा और ग्यान हो गया, थोड़ा और बड़ा हुआ, तो जैसे जैसे बड़ा होता जाएगा, औ ज्ञान विक्सित होता जाएगा और संस्कार नहीं मिलेंगे तो ज्ञान विक्सित नहीं होगा अब वही नमोकार मंत्र सादू पढ़ता है ध्यान में पढ़ते हैं जब ध्यान में बैठते हैं तो क्या करते हैं नमोकार मंत्र पढ़ते हैं यानि कि नमोकार मंत्र एक ऐसा मंत्र है आप मात्र नमोकार मंत्र से केवल ज्यान की प्राप्ति कर सकते हैं इतनी गहराई है नमोकार मंत्र में केवल ज्यान बहुत बड़ा ज्यान है छोटा मोटा ज्यान है केवल ज्यान यदि नमोकार मंत्र का भ हाव से पढ़ा करो आज से संस्कार शुरू होंगे तो आगे हो सकता यही नमोकार मंत्र आपको केवल यान की प्राप्ति करा दे आप बड़े बड़े शास्त्र नहीं पढ़ते हो, आप बहुत उपवास नहीं करते हो, आप बहुत ज्यादा पूजा नहीं कर पाते हो, आप बहुत ज्यादा कुछ नहीं कर पाते हो, कम सकम नमोकार मंत्र तो ध्यान से पढ़ लो, और एक मंत्र भी नहीं पढ़ पाए, तो पूर क्या रहा जीवन में धरम हमारे साथ। जैसे तवत जी बढ़ें पैसे अदैंy जैसे बढक पड़ा शे कर्लाम के बीना बागों कि मितलफ क्या रहा। तजा एक ऐसी चीज है जो हमें सच्चाई दिखाती शहां ग्यान ऐसी चीज है जो हमारा रास्ता प्रशस्त करती है ग्यान ऐसी चीज है जो दूद का दूद और पानी का पानी बताती है ग्यान एक ऐसी चीज है जिससे मोक्ष मार्ग मिलता है यह ग्यान है किसके पास यह ग्यान है आत्मा में यह ग्यान है जीव के पास किसके पास है और आप कौन है, बोलिये न, जीव है, आपके पास ग्यान है कि नहीं है, अरे बोलिये न, है, अब ग्यान है, आँखों से देखते हैं, सामने दिख रहा है, अब सामने देख तो रहे हैं, सच्चाई देख रहे कि नहीं देख रहे हैं, मालो धूप हो रही है, और आपने हरे काले रंग का चश्मा लगा लिया तो आपको धूप कैसी नजर आएगी हारे रंग की नजर आएगी आपने काले रंग का चश्मा लगा लिया तो धूप कैसी नजर आएगी काले रंग की नजर आएगी अब हमारे पास ग्यान तो है मंगर मुह का चश्मा लगा है हिम्त है कि ग्यान कहता है संसार में कुछ भी मेरा नहीं है मगर मौ का चश्मा लगा है ये भी मेरा है कि ये लिमन का चश्मा को पतारो। और फिर देखो, मुझे किसी चीज से मोह नहीं है, किसी चीज से मोह नहीं है, फिर कहो कि मेरा कह नहीं सकते हो. ज्ञान बताएगा, अभी क्यों नहीं दिख रहें हैं सचाई? क्योंकि मोह का चश्मा लगा हुआ है. है और हमने आज तक बिना चश्मा उतारे संसार देखा ही नहीं है कि जब हम पैदा हुए थे तो मोह के गुट्टि तो पैदा होते पिला दिए पिला दिए ढ भेटाः तेरी बुगा है बोल भुगा mudar यह तेरी मम्मी एक्थ तरे पापा हैं दादा धाधी बोल frost illness पएदा होतकी मोह की घुट्टी पिलाई थे लेकिन आचारे कुंद कुंद किमाने जब लोरी सुनाती थी आचार कुन्द कुन जब बच्छपन में छोटे थे तो कहती थी सुधोशी बुद्धोशी निरंजिनोशी संसार माया परिवर्जितोशी ए बेटा तू शुद्ध है तू बुद्ध है तू संसार की माया की तरप से सोजा ऐसे संस्कार दिये उस माने कोई तेरा नहीं है तुने जनम मेरे कोक से लिया है मैं तेरी इस संसार की मा हो सकती हूँ लेकिन आत्मा को मैं जनम नहीं दे सकती हूँ मैं तो निमित मात्र हूँ बाकि कर्म तो तेरा ही है तो अपना भाग तो खुद बना तू अपनी आत्मा का कल्यान तू खुद कर तू शुत्य है तू बुद्ध है तू नित्य है तू निरंजन है तू अजर है तू अमर है तू अविनाशी है तो इस शरीर से अपनी आयू को थो मतंमानना, तेरी आयु है यहीं नहीं है, तू हमेशा से था, है और रहेगा तेरी मुरत्थू होती नहीं है, ऐसी लोरी गागा के आचारे कुद कुद की माणे सुनाईगी, तो वो बड़े होकर आचारे कुद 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 बने, जिन्हों ने समय सार जैसे ग्रंत की, रच आज तक संसार को मोह का चस्मा उतार के देखा ही नहीं है एक मंदिर आते हैं एक मंदिर इस थान जहां मोह का चश्मा उतारे हैं लेकिन मंदिर का वाताबरण भी ऐसा बना दिया है कि वहाँ भी मुह का चश्मा नहीं उतारते हैं, इसलिए भगवान के दर्शन भी नहीं होते हैं, तुम करने तो जाते हो, तुम रोज मंदिर जाते हो, लेकिन वीतराग भगवान के दर्शन नहीं होते हैं, भगवान के दर जन्जन है ये क्रोध से रहित हैं ये मान से रहित हैं ये माया से रहित हैं जैसे ये हैं वैसे मेरी आत्मा है इनको एंसी आखों से देखो तो तुम्हें अपनी आत्मा नचर आएगी कोई छण के लिए तो मोह का चस्मा उतारो जैसे मोह का चस्मा उतरता है वैसे ग्यान जागरत होता है यह जैसे ग्यान जागरत होता है वैसे मोह का चस्मा उतर जाता है तो जीवन में सबसे ज़्यादा जरूरी है सच्चा ग्यान कौन सा ग्यान सच्चा ग्यान जरूरी है सम् ज्यान तो कर लो, ज्यानी नहीं रहेगा, तो चारीतर कहां से लाओगी, इसलिए सच्चा ज्यान बहुत जरूरी है, अब ज्यान सच्चा कैसे होता है, दूद का दूद, पानी का पानी, दूद अलग, पानी अलग, यही है न सच्चा ज्यान, अरे बोलिये न, यही है न सच् यह परिवार वाले मेरे नहीं हो सकते दुकान मकान मेरे कैसे हो सकती है जब यही सब मेरे नहीं है तुमुद्ड आप ऒखिया कोने से डरते हो एकांद का अभ्यास नहीं है एकांद का अभ्यास एकांद में करना पड़ेगा जिसने एकांद में रहने का अभ्यास अच्छी तरह से कर लिया लेकिन ऐसे नहीं कि एकांद में तो बैटे में अगर मोबाइल और कम्प्यूटर है वह एकांद नहीं है एकांद को महसूस करो मैं अकेला बैठा हूं और मन में भी कोई नहीं हो सकता है कि तुम अकेले बैठकर भीड में हो और हो सकता है तुम भीड में बैठकर अकेले हो दोनों बातें संभाव है यदि अंदर में ज्यान जागरत है तो भीड में रहकर भी तुम अकेले हो और यदि ज्यान जागरत नहीं वहीं मुह का चश्मा है तो अकेले में बैठ के दिमाग में इतनी भीड रहेगी कि ट्राफिक जाम हो जाएगा और तुम घबड़ा जाओगे बहार निकलो यहां से ट्राफिक जाम हो गया भागो किसी के पास एकांध का अभ्यास बहुत जरूरी है और वह हो मातर ज्यान के माध्यम चहीं हो सकता है संसार में कोई दूसरा कारण नहीं है और ज्यान कैसे होगा ध्यान से होगा ग्यान कैसे होगा ध्यान से होगा ग्यान है कि नहीं आपके पास ग्यान है तो सही प्रगट करना है वो धका हुआ है चश्मा लगा हुआ है वो प्रगट नहीं है अभी हम देखतो रहे हैं मंगर मोह की आँखों से देखते हैं मोह के चश्मे से देखते हैं, तो ज्ञान को प्रकट करने के लिए धर्मे की आवशक्ता है, सच्चे ज्ञान की आवशक्ता है, भगवान को सच्चा ज्ञान प्राप्त करना था, सच्चा ज्ञान का नाम क्या है आपको पता है? केवल ज्ञान, क्या नाम है? केवल ज्ञान, क केवल मात्र अकेला क्या बच्छा ग्यान उसका नाम है केवल ग्यान भगवान के पास अकेला क्या बच्छा केवल ग्यान बच्छा ज्ञानी ग्यान है और इतना ग्यान है उस आनंद में उस आनंद में ज्ञान में आनंद है और आनंद में ग्यान है अच्छा बताओ आपके प पांस में हले कि सुख तो है आनंदने एंद्रियों के सुक्ष तो है मगर आत्मा का सुख नहीं है आत्मा का सुख क व्हें जब चाश्म हुतारों गे कौन सा चाश्मा नाइं ये वाला चश्मा नहीं कह रही है एंट अब जरूरी है लगाना ने तो माम लगडवड हो जाएगा है ना लेकिन वो जो मोह का चस्मा इसे जो पुतलियां है वो इसके अंदर है वो आत्मा में है और उसे ज्ञान पूर्वक उतारना पड़ीगा और आज के नहीं पहने हैं हमने अनाधिकाल से पहना हुआ है हम यह भूल गए है कि मोह का चस्मा अलग चीज है और मेरी आत्मा की द्रिष्टी अलग चीज है हम मुह को चस्मा लगाकर यह सोचते कि हमारा चस्मा तो यह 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 आँख है मेरी जब आप चस्मा लगाते हो तो आपको यह पता चलता कि आप चस्मा से देख रहे है यह आँख से देख रहे है हम आपने नहीं सोची होगी यह व समय लगाते हैं उस समय एक शण को महसूस होता है एक शण को कि हाँ मेरा चश्मा लग्या और मुझे साफ दिग्या और उसके बाद पूरे दिन एक बार भी याद नहीं आती कि मैं चश्मे से देख रहा हूं पूरे दिन में एक वार भी याद नहीं आता कि मैं चश्मे से देख रहा हूं मैं इंडारेक्ट देख रहा हूं मैं डारेक्ट नहीं देख रहा हूं ऐसा होता है कि नहीं होता तो ये चश्मा लगा मतलब ये चश्मा भी यहीं मिला है आपको लगाने के लिए इसी जनम में ज इसको हटा के देखना तो घबड़ा जाओगे एक बार तो जैसे आप बिना चश्मा उतार के देखो चश्मा उतार के देखो आप तो आपको कुछ और नचर आता है और चश्मा लगा के देखो तो कुछ और नचर आता है ऐसे मुह का चश्मा उतार के देखना इस संसार अलग नजर आएगा और उसके लिए आवश्यक्ता है ज्यान की तिर्धंकरों का जिनम होता है गर्व कल्यानक जन में कल्यानक घर में रहते हैं सम्यक द्रष्टी है चाईक सम्यक द्रष्टी है सम्यक ज्यान भी है मगर अभी केवल ज्यान नहीं है कौन सा ज्यान नहीं है केवल ज्यान नहीं है वैराक होता है एक प्रकाश होता है ये संसार अलग है ये शरीर अलग है और मैं अलग हूँ भगवान आधिनात बैठे हुए हैं राजगद्धी में चौरासी लाख पूर्व की आयू है तेरासे लाख पूर्व बीट गए घर में वैराग नहीं हुआ सौधर मिंद्र को चिंदा हो गई भगवान अभी तक घर में है और यह घर में रहेंगे तो यह कैसे होगा अवधियान से देखा अच्छा नीलांजना की जरूरत है नीलांजना प्रस्तुत कर दी कौनसी नीलांजना जिसकी आयू कुछ च्छान शेश रह रह रही थी और वहाँ पर उसका न्रत्य शुरू कर दिया आदी राजा न्रत्य देख रहे हैं नीलांजना की न्रत्य के बीच में म्रत्य हुई सोधर मिंद्र ने उसी च्छान दूसरी नीलांजना प्रस्तुत कर दी सामान व्यक्ति तो समझ नहीं पाया कि एक चली गई और दूसरी आ गई लेकिन आदिनात बगवान समझ गई ओहो ये जीवन इतना छणवंगूर है ये अभी नाच रही थी और इसी के बीच में मरे भ हुआ हुँ में अभी तक भोगों को भोग रहा हुँ 11 की ट्ल्mt आत्मा का मुझे दिख्षा लेनी है विराग गई कि है संसार नहीं अपना इसे छोड़ना है आज नहीं तो कलं छोड़ना है मरने के पहले चोड़ दो ज़ेनेगे, जोड़ो ग्यानि, जोड़ो- जमैंजी थेख़ी है, उतने लोग बैठे जोओ अनूतर कर्रकारी के लिए प्रियास देखें, पर만येंट हो जाएं संहें,ений उन्होंतर और अनूतर सरकार चल रही है कितने पर्मानेंट हुए और कितने निकल गए वहां से कितने रिटायर हो गए पर्मानेंट भी करती है कितने दिन के लिए 20 साल के लिए 30 साल के लिए 40 साल के लिए उसके बाद तो रिटायर तुम उस 30-40 साल को पर्मानेंट समझते हो वह हमारा पर्मानेंट तो हमेशा वाला होता है जहां से तुम्हें जिन्दगी में 100-200,000 करोण कई हजार को कभी ना जाना पड़े वह पर्मानेंट है तो भगवान आदिनाद को वईराग हो गया और ऐसा वईराग हुआ और उसी समय लौकांतिक देव आ गए प्रभो आप जो सोच रहे हो न वो सही है इस संसार प्छनभंगूर है इस संसार में इस्थाई कोई नहीं है सबको जाना पड़ेगा यदि इस्थाईत्व कहीं मिलता है तो वो मोक्ष है मोक्ष के अलावा सारी सारे पद निस्पद होते हैं लौकांतिक देव न अनुमोदना करी और फिर आगए सौधर मिंद्र पाल की लेकर चले प्रभु दीख्षा लेने के लिए हैं चले न तो जब तक मोह की आँखों से आदिनाद भगवान ने राज को देखा तब तक छो कोड़ने में देर नहीं लगी जैसे एक चौराहा है और घंघोर अधेरा है बारिश हो रही है आदमी खड़ा हुआ है जाओं तो कहां जाओं समझ में नहीं आ रहा रास्ता ही नहीं जर्व नहीं आ रहा है एक शन के लिए विजली चमकती है रास्ता दिख जाता रहे मुझ एक शन के लिए वैराग आता है और वो वैराग जब ज्यान बन जाता है तो रास्ते पे चलना शुरू कर देता है मेरी भावना समझने के लिए वैराग जरूरी है बिना वैराग के मेरी भावना समझ में आने वाली नहीं है जैसे आप पढ़ते हो तो भी न्याय मार्ग से मेरा कभी न पद डिगने पावे कोई कैसा ही भाई या लालच देने आवे अब भाई लालच देने आए और तुम डिगोना ऐसा संभाव है क्या जितने लोग यहां बैठी हैं एक भी बता दो एक भी डिगना तो बताओ मेरी भावना पढ़ते हो कि नहीं पढ़ते हो पढ़ते हो क्या पढ़ते हो एक विक्ति मनोशियों को पढ़ा पढ़ा के ठक गया बोले यह मनोशिय तो मानते ही नहीं है इनकी तो समझ में बात आती नहीं है याद कर लेते हैं और पुछ नहीं करते कि चलो मैं तोतों को पढ़ाओंगा इसको पढ़ाओंगा तोतों को पढ़ाओंगा अब तोतों को मैं एमे की डिगरी करवाओंगा कौन सी डिगरी एमे की डिगरी यह मनुशी कुछ नहीं करते हैं में की डिगरी लेहने के बाद मैं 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 करते रहते हैं कि मैं करूंगा मैं हूँ मैं ही हूँ है ना चलो मैं तोतों को पढ़ाओंगा उसना तोतों को पढ़ाया तोतों को शिखाया बहे लिया आएगा जाल बिछाएगा दाने का लोब दिखाएगा लोब में फसना नहीं चाहिए कई दिन तक पढ़ाता रहा पढ़ाता रहा तोतों न सीख लिया अब वो बिल्कुल याद कर लिया दिन भर एक ही मुख से एक ही बात बोलते सारे दिन बहेलिया आएगा जाल बिछाएगा दाने का लोब दिखाएगा और लोब में फसना नहीं चाहिए उसने सोचा अब मेरे तोता तो सारे एमें पास सारे तोते पेड पेड पे जाके बैड़ गहें मेरी नहीं पत समझ और तोते की नहीं समझ लो यहां जितने हैं सारे कौन है सारे तोते हैं राजा राणा छत्रपती सपड़ते हैं सपड़ते हैं लेकिन यह किवल जुबान से पड़ते जैसे वो तोते बड़ते हैं राजा राणा छत्रपती हाथ इनके अस्वार मरना सबको एक दिन अपनी अपनी बाल तो भई मरना है सबको जब किसी किया कोई घटना हो जाती है उसको समझाते हैं जाकर के और जब तुम्हारे हां गटना गटे तब तर वो समझाएगा अब ही उसे नहीं समझ में आए फिर तो मैं नहीं समझ में आएगी हैं तो मेरी्वावना कैसे पड़ते अथवा कोई कैसा ही भई या ला ला च देनने अंभे तो भी नेया म्यासर descendants कभी आपद और जरा सब कोई नोट दिखा दे भाई सब जरा ये काम कर दो पहले कर दो मेरा तुरा तैयार हो जाओ कैसे मेरी भावना पड़ रहे हो सच्चे ज्यान की आवशक्ता है कौन से ज्यान की आवशक्ता है सच्चे ज्यान की आवशक्ता है सच्चा ज्यान कब होगा जब म मोह का चश्मा उतारेंगे, मोह के चश्मा के उतारते ही सच्चा ग्यान शुरू हो जाता है, यानि कि जब सच्चा ग्यान होता है, तो कितने सुन्दर सुन्दर महल हों, सोने के महल हों, सोने के खंबे लगे हों, घर में सुन्दर सुन्दर रानिया हों, आग्याकारी बच्च दूट जाती है छोड़ना नहीं पड़ता है पिशले जनम का अभ्यास था एक शन में छोड़ दिया सारा कहां चले गए जंगल में चले गए कहां चले गए जंगल में क्योंकि किसी भी कारी के लिए द्रव छेत्र काल और भाव चारों की आवश्यक्ता होते हैं भाव आप सोचो कि आप टॉकीज में बैठ करके सिनेमा हॉल में बैठ करके और वहां पर बैठ के नमोकार मंतर की माला फेर लो तो नहीं फेर सकते क्यों नहीं फेर सकते क्योंकि वहां द्रव और छेत्र नहीं है अच्छे काम करने के लिए द्रव और छेत्र दोनों अच्छा यह दोनों अच्छे नहीं ओओंगे तो काम नहीं ओने वाला है अब घर में रहकर कि यह घर में किसी की मृत्य हुई है और कोई कहें जर वो शादी के बनना वननिक आके सुनाव जरा तो संभव ह्यां नई हैं संभव क्यों संभव नहीं कि stage द्रव और छेत्र अलग प्रकार का है वातावरण अभी अलग है कहीं पर शादी का वातावरण है और किसी इसे कहो कि रो तुम क्योंकि अभी द्रव और छेत्र नहीं है तो भाव बनाने के लिए द्रव और छेत्र की भी आवशक्ता होती है तो जब वहीराग आता है तो दिक्षा लेकर के जंगल चले जाते हैं शुद्ध द्रव है शुद्ध छेत्र है और जब ध्यान करेंगे तो काल अपने आप पेड़ के नीचे है कहां ध्यान लगाया वह पेड़ वी वड़े पुन्वान है जिसके जिस पेड़ के नीचे भगवान ने ध्यान लगाया होगा और ध्यान लगाते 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 कर्मों का निर्जरा करते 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 और एक अंत में ऐसा ध्यान लगाया कि केवल ग्यान हो गया, कौनसे ग्यान हो गया, केवल ग्यान हो गया, ग्याना वरन कर्म का नाश हो गया, कौनसे कर्म का, ग्याना वरन, ग्यान पर आवरन था, ग्याना वरन, ग्यान पर आवरन था, वो आवरन हट गया, मति ग्याना वरन, श्रुतक ग्याना वरन, अवधी ग्याना वर रहसा प्रगट हो गया कि लोग का लोग प्रकाशित हो गया तो ध्यान और ग्यान ग्यान के लिए ध्यान चाहिए और ध्यान के लिए ग्यान चाहिए ग्यान नहीं होगा तो ध्यान किसका करोगे और ध्यान नहीं करोगे तो ग्यान की गहराई में नहीं जाओगे एक ग्यान वो होता है जैसे एक तलाब है तलाब में पानी कहां से आता है बाहर से आता है उपर से आता है तलाब में पानी कहां से आता है उपर से आता है खुए में पानी कहां से आता है नीचे से आता है खुए का पानी अपना परसनल है और तलाब का पानी उधार लिया हुआ है तो तुम्हारे पास में आज जितना ग्यान है वो कौन सा है अरे बोले ना रोटी बनाना किसने सिखाई दुकान चलाना किसने सिखाया शब्द बोलने किसने सिखाई कपड़े पहनने किसने सिखाई चलना किसने सिखाया एधि तुम्हें माने चलना ना सिखाया होता तुम तो चार पैर पर ही चलते बहुत से बच्चे कई बार ऐसा सुनाई पढ़ता है पढ़ने में आता है कि किसी बच्चे को भेडिया उठाके ले गया और उसने वहाँ पाल लिया धूनते रहे नहीं मिला वह बच्चा बाद में मिला कब जब वह 10-15-20 साल का हो गया अब मि भेडिया जैसा चलने लगा है घयरी जैसे जपट्टा मारके खाने लगआ हमका जतना गींर वर्वान में है तो हमारा अपना है कि रहरों कि जुत ना हूरा है कि तुमने परस्नल रूप के कुछ प्राप्त किया ही नहीं कर ओप्धा होगा हो ध्यान के माध्यान तकीता लगाओ तो मूल से ब्याज बढ़ता की नहीं बढ़ता है अंदर में ग्यान तो हमारे है अंदर में आत्मा में ग्यान तो है ही और उसका तरीका की कैसे अंदर का ग्यान और हमारे निकले वह बाहर से हमने कुछ ले लिया है अब दोनों को मिलाकर के ध्यान लगाओ तो जो नि लेखा होगा कि कई महराज साथ भी पास होते हैं आठ भी पांच भी पास होते हैं और ज्यान बहुत हो जाता है अब वो पढ़ाई तो पढ़ी नहीं फिर भी ज्यान हो गया तो तपस्या करने से भी ज्यान का छय उप्षम बढ़ता है तपस्या करने से ज्यान का छय उप्षम बढ़ता है शास्त्र पढ़ने से ज्यानवर्णी कर्म का नाश होता है स्वाध्याय करने से ज्यानवर्णी कर्म का नाश होता है प्रवचन सुनने से होता है धर्मात्मा की सेवा करने से होता है ज्यानी की सेवा करने से होता है ज्यान दान देने से होता है इन सबसे ज्यानवर क्योंकि वो पुद्गल में लग रहा है किसमें लग रहा है किसमें लग रहा है पुद्गल में लग रहा है तो जो ग्यान जीव के कल्यान में जीव के विकाश में आत्मा के ध्यान में लगे वो हो गया सच्चा ग्यान और जो ग्यान है संसार के विकास में लगे वो हो गया अ एक बच्चा है और खेल रहा है एक हिरन का बच्चा है फुदकरा है और घास खा रहा है ठीक है और एक बिल्ली है बिल्कुल शांती से बैठी है चुहे के बिल के सामने है पाप का बंद किसको हो रहा है नहीं वो तो शांती से बैठी है और तो कुछ भी नहीं कर रही है और घाशा बिल्ली बिल्कुल शांती से बैठी है तो ऐसे ही संसार के कामों में जैसे महिला है रोटी बना रही है उसके भाव में ना तो क्रोध है ना मान है ना मायाचारी है ना लोब है लेकिन आरम भी हिंसा हो रही है तो पाप का बंद हो तो रहा है मगर कम होगा और वही कशाय शहीद करती है तो पाप का बंद ज्यादा होगा ऐसे संसार के काम करते हो पाप का बंद तो होता ही होता है कम हो या ज्यादा हो कशाय सहीद होगा काम तो ज्यादा होगा और कशाय तो खेर हर पल रहती है किसी न किसी कशाय का हुजाए तो हर पल चलता है चाहे व्यक्त में ना आपाए, सूक्ष में रूप में आए, लेकिन चलता तो हर्चन ही है कशाय का उदाए, तो उसमें कम बंद होता है, कशाय से ही इस्थिती और अनुभाग का बंद होता है, तो ये कब कम होंगे ज्ञान के प्राप्त होने पर, भगवान जंगल में चले गए और ब्रक्ष के नीचे बैठी है, तो ब्रक्ष भी बढ़ा पुन्ने साली है, मेरे मन में विचार आया, कि जिस ब्रक्ष के नीचे बैठकर, भगवान को केवल ग्यान की प्राप्ती हुई है, क्यों न वो ब्रक्ष यहां पर लगवाई जाए, मन में ऐसे भाव आई, तो 24 ब्र ब्रक्ष यहां लगाई जाएंगे, और वो बड़े बड़े लगाई जाएंगे, छोटे नी लगाई जाएंगे, छोटे लगने में तो बहुत टाइम लग जाएगा, तो बड़े ब्रक्ष ही मंगवाए जाएंगे, और बड़े ब्रक्ष मंगवा करके यहां पर 24 ब्रक्ष लगाये जाएंगे और उसके साथ उसके नीचे चरण इस्थापित किये जाएंगे उन तिर्थंकरों के जिन तिर्थंकरों को उस ब्रक्ष के नीचे केवल ग्यान की प्राप्ती हुई है और जब आप कभी जाजपूर आओ तो तुम भी थोड़ा सा ध्यान लगा लेना बैठ करके उनको तो केवल ग्यान हुआ था छोटा सा ग्यान हमें भी हो जाएं ज्यादा नहीं तो थोड़ा सा ग्यान हमें भी हो जाएं उस केवल ग्यान वाडिका में हमारा भी कोई ग्यान का फूल खिल जाएं क्योंकि सच्चे ग्यान के बिना कल्यान हो ही नहीं सकता है घर के क कितने कर लेना काले बाल से सफेद बाल हो जाएंगे मगर घर घरष्टी का काम कभी खतम होने वाला नहीं है चाहिं तुमारे घर कर मैं रोटी बनाने का काम हो या दुकान मैं पैसा कमानीReal ऱुमारे थे किस राणे पैसा अललग हैं लेकिन काम तो दोई हैं, है ना की इदिसरा काम और धनकमाने, आप क्यूं पच्छों के लिए कर रहे हैं, एक किसके लिए गाहरा हैं, किसके लिए ीन लगते हैं, यही जब लेकिन काम दुनिया में केवल अरे बोलिए ना तीसरा यही था था आ हैं है और उसी में इतना रम गई है इतना मन लगता है नोट गिंते हुए मन बटकता है नहीं बटकता है और माला फेरते हुए अरे बोलिए ना रोटी बनाते हुए मन बटकता है नहीं बटकता है और पूजा करते हुए है यह यह नहीं भूलोगे कि कितना नमक डाला सही डालोग कि बिल्कुल और फूजा करते गरते लाइन भूल जाओं जाओंगी नहीं मेर कि फूल web मेर चाय में चीने बालना नहीं भूलो लोगी कितनी डालना रामव यापतामबर कीम भूल जाओंगी यह रुची बताती है मोह किस पर जाता है संसार के प्रति मोह जादा है और धर्म के प्रति कम है तो धर्म के प्रति कम होने की रुची यह बताती है कि आत्मा के प्रति कम है यदि आत्मा के प्रति बढ़ जाए तो धर्म में तो अपने आप मन लगने लगेगा किसी से को कहने बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी तो बंद्वों मेरी भावना को समझने के लिए मेरी भावना मतलब मेरी भावना किसी भावना कौन सी भावना मेरी भावना मेरी भावना को समझने के लिए सच्चे ग्यान की आवश्यक्ता है नहीं तो ये कोई कैसा ही भाई या लाला चद्या नहीं आवे अभी यहीं किसी की सोने का कुछ मिल जाए क्या कहेगा मन रख लो किसी ने देखा थोड़ी है इमानदार तभी तख हैं जब तक बेमानी करने का मौका एक अपर मेरी भावना कब समझ में आएगी जब वैराग कहेगा रहे क्या है ऐसा सोना तो कई जन्मों में खटा किया और छोड़ दिया अभी वह इक पर रहे हैं जोड़ो नहीं लेना है जितना मेरी कमाई का महनत का है बस वो मेरा है, बाकी मेरा नहीं है, कम सकम इतना भी जीवन में आ जाए, तो भी बहुत बड़ी बात है, कम खाना, कम पहन लेना, कम पहनने के तो खेर आजकल शुरू हो गई है, पहनने के लिए है तो जादा, मगर पहन कम रही है पहले पहनने की होड़ती की कितना जादा पहनते है अब कम पहनने की होड़ती कौन कितना कम पहनता है तो चर्चा वो नहीं कतनी है चर्चा ज्यान की करनी है समय हो गया है समात करूं नहीं मात अजी मेरा तो टाइम हो गया है न बाकि आप तो घर में सुनते हैं ना तो कोई दिक्कत नहीं आपके घर जाओंगी सुनाने के लिए रोज आती हूं ना सुबह साम रोज सुनते हैं बस फिर तलवार में म्यान का शरीर में जान का और करने में ध्यान का मंत्र में रक्ष रक्ष का शरीर में अक्ष का और भगवान के केवल ज्यान के ब्रक्ष का पानी में खौलने का बनिया में तौलने का आपके जोर से बोलने का अनाज में चने का, गर्मी में पने का और मोह के चश्मा उतारने का कहां कहां से आये हैं? देपालपुर? अच्छा गाने में सुर का, नत्य में नूपुर का और आने वालों में देपालपुर का अमरावती महिलाओं में सती का, होने में अच्छी गती का और आने वालों में अमरावती का देवास बहु में सास का, लेने में सास का और आने वालों में देवास का अडूल? अच्छा ब्रक्ष की मूल का और शिखर के चूल का और आने वालों में आडूल का महू अच्छा व्यंतर के भेदों में हूहू का और सास के लिए बहू का और आने वालों में महू का गुरुआ के आशिरवाद का और आने वालों में औरंगवाद का बड़ोदा कहना आपने मेल मेव अच्छा फलों में सेव का देवों में पारशनाथ देव का और आने वालों में बड़ोदा मेव का हो गए सारे बीलवारा महिलाओं में कड़ा का भोजन में बड़ा का और आने वालों में बीलवारा का बांदी कुई अच्छा इंजेक्शन लगने पर कुई का और पानी के लिए कुई का और आने वालों में बांदी कुई का जैपुर रिस्तों में ससुर का देवों में असुर का और आने वालों में जैपूर का गोलेच अभी संभगवाने की